साथियों अभी मेरी अनेक सिको समझे बात्चीत करने का मौका मिला सब अलग-अलग भाषा बोलने वाले हैं, अलग-अलग प्रयोग करने वाले लोग हैं भाषा को अलग होगी, खेत्र अलग होगा, समझाएं अलग होगी लेकिन ये भी है कि इनके बीच में, आप कितने ही कौन हो, आप सब के बीच में एक समानता है और वो है आपका कर्म, आपका विद्यारतों के पती समरपन और ये समानता आपके अंदर जो सबसे बड़ी बात होती है और आपने देखा होगा, जो सफल टीचर रहा होगा, वो कभी भी बच्चे को ये नहीं कहता है कि चल, ये तेरे बसका रोग नहीं है, नहीं कहता है टीचर की सबसे बड़ी जो स्ट्रेंट होती है, वो पोजिटिविटी होती है, सकारात मकदा कितना ही बच्चा पढ़ने में लिखने में पूर हो, अरे करो बेटे हो जाएगा, अरे देखो बेटी करो देखो उसने किया तुम भी करो हो जाएगा, यहने आप देखिए उसको पता भी नहीं है, लेकिन टीचर के गुणों में होता है, वो हर बार पोजिटिव ही वो कभी किसी को नेगेटिव कॉमेंट करके निराश कर देना हतास करता ने उसके नेचर में नहीं है, और एक टीचर की भुविकाई है, जो व्यक्ति को रोशनी दिखाने की काम को करती है, वो सपने बोती है, टीचर जो है न, वो हर बच्चे के अंदर सपने बोता है, और संकल्प में परिवर्तित करने की ट्रेनिंग देता है, कि देख ये सपना पूरा हो सकता है, तुम एक बार संकल्प लो लग जाओ, आपने देखा होगा कि वो बच्चा सपनों को संकल्प में परिवर्तित कर देता है, और टीचर ने जो रास्ता दिखाया है, उसे वो सिद् यानि सपने से सिध्धी तक्कीस पूरी यात्रा उसी प्रकाश पुंजी के सहत होती है जो किसी टीशर ने उसकी जिंदगी में सपना बोया था दिया जलाया था जो उसको कितनी चुनोतियों अंधेरों के बीच में भी रास्ता दिखाता है और देश भी आज नए सपने नए स अंकल्प लेकर के एक ऐसे मोड पर खड़ा है कि आज जो पीड़ी है जो विद्यारतिय अवस्ता में है 2047 में हिंदुस्तान कैसा बनेगा यह उनी पर होने वाला है और उनका जीवन आपके हाथ में है इसका मतलब हुआ कि 2047 को देश गरने का काम आज जो बरतमान में टीच 20,42 साल सेवाएं देने वाले हैं उनके हाथ में 2047 को भविश्टा होने वाला है और इसलिए आप एक स्कूल में नोकरी करते है सानही है आप क्लास्रुम में बच्रे को पढ़ाते हैं सानही है आप एक सिलीवस को अगरते हैं सानगी है आप उसके साथ जुड़ करके उसकी जिन्दगी बनाने का काम और उसकी जिन्दगी के माध्यम से देश बनाने का सपना ले करके छलते हैं